हम सब लोग यह जो इतिहास है इसके साक्षी है कि इतने बड़े महानविक्ति का स्टैच्यू का आज ओपनिंग हो रहा है कि इतने बड़े महानविक्ति का स्टैच्यू में स्टैच्यू कि इतने बड़े में स्टैच्यू का आज है कर दो कर दो कर दो कर दो कि अजिनए अज्यूप साइures फ्रेका इसकता। मुम्न आजिस्ट न्यूजा, बूलत siyapyhеб। भूलत सुन्साटाब बूलत सूचिफिया। वेट इस बुसिनस्ट और सोचिल वर कि रूलत से एफ्टीज बूलत से बूलत से टीज़ कोई विजिसार, and a business leader, he took Ruby Mills to new heights by constantly innovating its fabrics and business practices. First of all, we thank my grandmother, Srimati Arunabhin, for guiding us through this journey and all the family members who have spent no effort in bringing together a book that beautifully sums up my grandfather, Manubha's life for the generations to come. मैं अब सबका रुवी मिल के ओर से यहां हार्दिक स्वागत करता हूं. A hearty welcome to you all on behalf of the Ruby Mills Limited. We will start the proceedings with prayer and lighting the lamp. May I now request Srimati Jai Shri Bhabi to come forward and recite Naokar Mantra. May I request all of you to please stand up. Aum Namorihantanam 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 सववपावपनासनो मंगलानंच सववे सिंग पडमम हवे मंगलम ओम मंगलान जैश्री भावी अभी मैं आदर हिनिया स्रीमत्यारुना बेंच से प्रातना करता हूँ कि आप मंज पर आए और आपके साथ हिरन भाई सेट, जैश्री भावी, भरत भाई सेट, अभा भाबी जी, विराज भाई सेट, तिपति भाबी जी आशाबेन योगेश भाई और योगेश भाई कोरडिया जी आप भी मंच पर आईए अब लाइटिंग अब दे लैंप होने वाला है दीप प्राकर्टेक्स के साथ आज के कारेक्रम का शुभारंबो होगा कुछाबेन वहां से लोगे अ हैै हुआआा डर tested कारेक्स के वदिए अ करे लादा बादाकर को स्वेश कमा वाला हं अ चुवभूज झाल बस्यों एड़ एड़ हमाज 납 मुश्ट वहाद अरु़ लगवու कॉंट्रिविशन अफ लेजंडरी पर्सनालिटीज इन थे टेक्स्टाइल इंडस्ट्री हाज बिन भेरी क्रूशल श्रीमान मनुभाई शेट वाज अल्वेज रिगार्डेड अज मेंटर और गाइड बाइड एंटायर टेक्स्टाइल इंडस्ट्री वस्त्रोध्योग याने टेक्स्टाइल के क्षेत्र में महान व्यक्तियों का योगदान बहुत ही उपयुकत रहा है श्रीमान मनुभाई शेट की और सारी टेक्स्टाइल इंडस्ट्री एक गुरु तूल्य मारगदर्शत की नजरों से दिखती थी आपके विक्तित्म में नई विचारधारा एवं जीवन शेली का साक्षातकार हमें प्रतित होता है इससे आने वाली जेनरेशन को मारगदर्शन मिलता रहेंगा अब मैं अधरणिया श्रीमती अरुना बेन एवं उनके ग्राइंड चिल्डर्न से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज स्टेप फॉर्वर्ड टुवर्ज डिस स्टेचू अब स्रीमान सेट मनुबई शाहा प्लीज और आप सब लोग भी स्टेचू की तरफ अग्रेसर हुई है और यह स्टेचू का इनौगर्शन अभी होगा आप यहाँ स्क्रीन के ओपर भी स्टेचू देख रहे हो ग्रैंचिल्ड्रेन में पुरो भाई, बर्खा भावी, रिशब भाई, रशी भावी, नेहाली बेन, जय भाई, मिहीका बेन, रुनीच भाई, जानवी बेन, मिलोनी बेन, प्रणो भाई, एवन मांसी भावी आप सब वहाँ स्टेचू की और पदारने की कृपा करे हम सब लोग यह जो इतिहास है, इसके साक्षी है कि इतने बड़े महानविक्ति का स्टेचू का आज ओपनिंग हो रहा है मैं अभी आदर निया श्रीमती अरुना बेन एवन आपके साथ जो आपके ग्रैंचिल्डर्न हैं उनसे प्रात्ना करता हूँ कि आप पहले दीप प्राकट टेक है, दीप प्रजवालन से हम लोग यह जो लॉंचिंग है, यह जो ओपनिंग है, उसका आरंबा कर रहे है नहीं तो क्वल्डर्रीघ auf झाल झाल आफ्टर दिप्रजवदन मैं आदर्णिया स्रीमिते अर्णमन से प्रार्थना करूंगा कि आप रिबन अंदरिबन करके आज का जो ओपनिंग है बड़े सेट के स्टैचु का वो आप करेगी स्रीमान सेट मनुभाई शाह का जो स्टैचु ये स्टैचु हमें हर दम हर पल प्रेणा देता रहेगा मैं सभी उपस्तितों से फिर से एक बार प्रार्थना करता हूँ कि आप स्टैच की ओर आए आई विल रिक्वेस्ट अदर्णिया श्रीमती अरुना बेन एवं हिरेन भाई जैश्री भावी भरत भाई अबाबाबी विराज भाई दिप्ती भावी अशा बेन योगेज भाई और योगेज भाई कोरेडियाई जी से कि आप भी मंज पर आईए अभी हम लोग जो बड़े सेट मुनवाई सेट के जीवन कार्या पर जो बुक रची हुई है उसके लॉंच की और हम लोग बढ़ रहे है Modern Management Science started its evolutionary journey with pioneering principles of Mr. Frederick W. Taylor in his book Scientific Management. Many thought leaders have contributed in the process of modern management philosophy. Few such names in past few decades are सभी का स्वागत है अरुना बेन जी एवं सारे सेट लोगों का और भावी जीओं का आशा बेन अभी गया few such names are Philip Kotler, Peter Drucker, etc. यह names मैं इसके लिए लिया कि यह जो thought leaders है इन्होंने यह व्यवस्ताफंशेत्र जो पूरे विश्वम है उसको सजाया है लेकिन आपके सामने में एक चीज बहुत ही frankly रखना चाहता हूं कि all these theories at last lead to holistic management style as well as philosophies of work-life balances. When we look at all these world bestseller books, their principles, thought leaders, philosophies, we find that Sriman Manubhaishet has already brought all these principles and philosophies into practice. It's amazing to have such a great personality. In world booksellers में लिखे हुए सारे तत्वम को Sriman Manubhaishet ने अपनी जीवन चली में अपनाया, इने प्रतक्ष रूप में अपने खुरुते के द्वारा दिखाया. यह एक दिव्यता का प्रदर्शन है, एक दिवारता का दर्शन है. अब मैं इस महान व्यक्ति मत्व के जीवन कारे पर रचित बुक, A Life Beyond Ordinary के लाँचिंग के लिए आदरिनिया, Sriman Manubhaishet 2 से एक बार फिर एक बार प्रातना करता हूं कि आप ये बुक लाँच करें. The book's name is A Life Beyond Ordinary. Again, we have witnessed a very, very rare historic moment just now. Thanks a lot. Sriman Manubhaishet ने अपने जीवन में बिजिनेस लाइफ के साथ साथ अपने सामाजिक जीवन में भी सफलता हासिल की. इन दोनों पहलों को उन्होंने सफल बनाया और ये दोनों पहलों में वो काफी कारे रचित थे. यह बहुती असामान्य बात है, extraordinary बात है. इस मानता को अधोरिकित करते हुए, इस बुक का नाम, टाइटल, Life Beyond Ordinary रखा गया है. Looking at unparalleled contribution of स्रीमान मनुभाई सेट on both the fields, both the fronts, we can say, on business as well as philanthropy, the book is titled as Life Beyond Ordinary. जब हम लोग कभी spiritual की बात करते हैं, उसकी और नजर डालते हैं, तो हमें कुछ चीज़े ध्यान में आती हैं, उसकी और गौर करना पड़ता है. Great poet and philosopher Thiruvalliwaran ने कहा था, think of any activity and start thinking well. Do not worry about why we did this after the start. श्रीमान मनुभाई was a great decision maker, a great organizer and great motivator too. संत नामदेव जी ने भी खहा था, तीरते के साथ साथ अपने गुरू, माता, पिता, एवाम अपने सारे कुटम्बिय, परीजन, मित्र परिवार, इन में इश्वर का साक्षातकार होता है. सेंट नामदेव had said that God can be witnessed in the form of our parents, guru, family, extended family and friends as in various तिर्थाच. स्रीमान मनुभाई शहा ने इस प्रिंसिपल को अपने जीवन में सिद्ध कर दिखाया है. Addressing to mind, स्वार्थ रामदास had said, your benevolent deeds are like sandalwood that consumes itself in giving fragrance throughout. This is the principle of fulfilling life. चंदन जैसा अपने जीवन से सदासुगंद देते रहना यही आपिक्षा संत रामदास जी करते हैं इस लोक में. स्रीमान मनुभाई आपने इस प्रत्यक्ष में लाया है आपके जीवन में. आपका जीवन लोकिक एवं पार्मार्थिक विचारों में भी महानता का परीचे देता है. समाज के लिए आपने सेवा भावी व्रत का अचरण किया था. सर्वे पी सुखेना संतू, सर्वे संतू निरामया, Let all be happy and healthy. इस आदर्शों का आपके जीवन में आपने लक्ष बनाया था और सोसाइटी एटलार्श की निरपेक्ष भावना से आपने सेवा की थी. आदर्णिय सेट श्रीमान मनुदभाई के प्रत्यक्ष जीवन पर आधारित यह बूक हमें आने वाले जनरेशन के लिए प्रेरणा का स्त्रोत बनती रहेगी. और हर एक पादू पर हर एक पल्प हमें मारगदर्शन भी करती रहेगी. Now may I take the opportunity to call upon generation next, Sririshabh Bhai, to come forward and present few lines from the book. Good evening everyone. I feel proud to share with you a few lines from the book that beautifully sum up Dadaji's journey. Whether it is business or social work, Manubhai reflected all that a single being could achieve. As a visionary and a business leader, he took Ruby Mills to new heights by constantly innovating its fabrics and business practices. In his heart, he held the belief that he had been given enough and upheld the responsibility to give back to those in need. Dedicated to making the world a better place, his legacy is immortal and he will be remembered for years to come. Truly, a life beyond ordinary. Thank you Dadaji for always being with us. Thank you very much, Rishabh Bhai. It was very, very apt, truly from bottom of heart words and this book and the statue will keep on inspiring us continuously. By our hand, Urgazi bin Gorha Bhai tells us, It is very apt, God. चूज़ जए अज़र जवाट लिया को थाज़ कि अज़ाटने अज़टे ज़िए लिए लेट तो बीजिए इमिने फिल्ट्रफी और लेजिए अगज़े इन अज़िए इविटेगाँ फूट्टे पर बिंदिन हो बीज़िए लिए पाले को अगनोले कि अवोग एप for the generations to come. I would especially likerimal ع Tillman. Who meticulously documented all the details and helped us collate the book. Further I would also like to thank the team at JACKPrinters, Mr.ar internas, Mr.ATT, Mr.Kush true, Ms. aid inia and Mr. GEWAS who have turned around the book with really tight timeline. Lastly, thank you all for joining us in person and online and gracing this occasion with your presence. Had it not been for the circumstances we would have loved to have celebrated the milestone with all of you in person stay safe thank you thank you very much Purobhai